Navratri ये नौ रातों का एक ऐसा संगम होता है जिसमें इंसान अगर इनको सही ढंग से इस ऊर्जा को यूज कर जाए ना, या कह लीजिए कि इस समय में ईश्वरीय ऊर्जा से जुड़ जाए, तो जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या का भी समाधान कर सकता है। साल में नवरात्रे आते हैं चार बार, जिसमें से दो नवरात्रे होते हैं फुल टाइम और दो होते हैं गुप्त नवरात्रे। ये जो कंप्लीट नवरात्रे होते हैं ना, ये आते हैं चेंजिंग सीजन में, यानी एक आते हैं होली के बाद और एक आते हैं दीपावली सीजन के आसपास। तो जो होली सीजन के बाद नवरात्रे आते हैं इनको चैत्र नवरात्रे बोला जाता है। तो इस साल में 22 मार्च 2023 से लेकर 30 मार्च 2023 तक चलेंगे चैत्र नवरात्रे। किस तरह से इस ऊर्जा से जुड़ा जाए ये हम इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। नमस्ते, मेरा नाम है योगेश शर्मा, स्वागत है आपका happy life with Yogesh Sharma में। और इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन दबाना न भूलिएगा। तो जो नवरात्रि सीजन होता है ना, ये होता है मां शक्ति, मां दुर्गा, मां भगवती से कनेक्ट करने का। जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है, मां शक्ति। जब भी जीवन में आपको शक्ति चाहिए, जब भी जीवन में आप कमजोर फील करें, जब भी आपको लगता है कि आपका प्रेजेंट एनर्जी लेवल या आपके प्रेजेंट जो भी स्किल सेट है ये किसी भी समस्या से पार पाने में असमर्थ है, यानी आप खुद को थोड़ा सा कमजोर महसूस कर रहे हैं, तो यकीन मानिए नवरात्रे की नौ रातें जो होती हैं ना, ये सबसे फेवरेट टाइम होता है वो सारी शक्तियां लेने का जो आपको किसी भी दुविधा से निकाल सकती हैं। तो नवरात्रों में ऐसे कौन से उपाय करें जिससे आपको मां भगवती की कृपा से सारी समस्याओं से मुक्ति मिल जाए? तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम शुरू करते हैं सबसे पहले कि अगर आपके घर के अंदर नेगेटिविटी है तो नवरात्रों में क्या किया जाए। नवरात्रों के नौ के नौ दिन सवेरे आपने क्या करना है, सिंदूर और केसर इसको इसको मिक्स करिए। इसको गंगा जल, अगर गंगा जल अवेलेबल नहीं है तो कोई भी पवित्र जल से इसका पेस्ट बना लीजिए और रोज सवेरे आपने मुख्य द्वार पे स्वस्तिक का निशान जो है बाहर की तरफ ये बनाना है। ये पूरे के पूरे नवरात्रों के नौ के नौ दिन आपने ये उपाय करना है। यकीन मानिए नवरात्रों में किया गया ये उपाय जो है ना, आपके घर के अंदर जो आने वाली ऊर्जा है ना, इसको प्योर करता है। और जब आपके घर के अंदर आने वाली ऊर्जा प्योर होगी ना, तो यकीन मानिए न जाने कितनी ही दिक्कतों से आपका भवन जो है ना, ये मुक्त होना शुरू हो जाएगा। खाली यही नहीं, नवरात्रों का जो मुख्य चीज होती है ना, वो लौंग होते हैं। लौंग लौंग जो होते हैं ना, मां भगवती को बहुत ही प्रिय होते हैं, मां शक्ति को। तो लौंग के वैसे तो बड़े उपाय हैं, लेकिन घर के वास्तु को सही करने के लिए आपने क्या करना है, भीम सैनी कपूर लेना है। आपने अगर मेरे पुराने वीडियोस भी देखे होंगे तो मैं हमेशा नॉर्मल कपूर जो बाजार में अवेलेबल होता है टिकिया की शेप में, उसको नहीं, भीमसेनी कपूर को लेने को कहता हूं, प्रेफर करता हूं, क्योंकि इसको ही प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कैम्फर जो है वो माना जाता है। कपूर की टिकिया को कटोरी में रखिए, उसके ऊपर दो या तीन लौंग रखिए, इसको जलाइए और पूरे घर में नवरात्रों में सुबह शाम इसका धुआं दीजिए। हर कमरे में, घर के हर कोने में इसका धुआं दीजिए, चाहे कड़छी में डाल लीजिए, उससे धुआं दीजिए। यकीन मानिए नवरात्रों का किया गया ये उपाय जो है ना, ये आपको जीवन के ना जाने, आपके भवन के ना जाने कितनी ही दिक्कतों से, कितने ही वास्तु दोषों से निकालने वाला उपाय है। इसके बाद अगर बात करें, लौंग की ही बात कर रहे हैं ना, तो लौंग में आपने क्या करना है कि ग्यारह लौंग लीजिए। मां भगवती के अपने घर में अगर आपने पूजा स्थान बना रखा है, मां भगवती है वहां, नहीं तो किसी पूजा स्थान में जाइए, मां भगवती के चरणों को स्पर्श करा के पीले कपड़े में इन लौंग को बांध लीजिए और घर के मुख्य द्वार पे टांग दीजिए। यकीन मानिए कोई बुरी ऊर्जा आपके घर में प्रवेश नहीं कर सकती है और घर के अंदर आएगी केवल और केवल खुशहाली। तो इसके बाद कोई धन धान्य की दिक्कत आ रही है आपको, पैसे की कोई परेशानी, यानी पैसा आपका कहीं से रिकवर नहीं हो रहा है, प्रॉपर्टी की शेप में बाजार में पैसा अटक गया है, वैसे ही आपके जो पैसे की बरकत है मानो खत्म सी हो गई है, कर्जे बढ़ते चले जा रहे हैं, या इनकम का लेवल उतना नहीं जा रहा है जिससे आपकी जरूरतें पूरी हो सकें, तो पान का डंडी वाला पत्ता लीजिए। पान के डंडी वाले पत्ते के दोनों तरफ आपने सरसों का तेल लगाना है। किसी भी साफ प्लेट में इस पत्ते को रखिए और इस पत्ते को रात भर अपने सिरहाने रख के सो जाइए। सवेरे सवेरे उठिए, स्नान करने के बाद श्रद्धा सहित इस पत्ते को मां भगवती के चरणों में रख के आइए। यकीन मानिए ये उपाय नवरात्रि के अगर नौ के दो नौ दिन करेंगे ना, तो धन की कोई ऐसी दिक्कत नहीं है जो आपके जीवन में टिक जाए। ये उपाय नवरात्रों में करने लायक, खास करके चैत्र नवरात्रों में करने के लिए इतना सटीक उपाय है ना कि धन की कोई भी परेशानी होगी ना, उससे निकलने का रास्ता इमीडिएट फ्यूचर में आपको मिलना शुरू हो जाएगा। बाकी कर्म आप करते रहिए, कर्म के बिना कभी कोई उपाय जो है कामयाब नहीं हो सकता है। आप ये नहीं कह सकते हैं कि आप केवल उपाय करें और आपको फल मिल जाएगा। उसके साथ साथ आपको खुद की प्लानिंग करनी पड़ेगी, खुद अपने कंफर्ट जोन से निकल के कुछ ना कुछ तो अच्छा करना पड़ेगा, नहीं तो उपाय करते रहिए आपको फल कभी नहीं मिलेगा। क्योंकि ईश्वर भी जो है ना वो कर, कर्म करने वाले इंसान का साथ देते हैं, ना कि केवल और केवल उपाय या पूजा पाठ करते रहने वाले का। मैंने अपने पिछले कई वीडियोस में ये बोला है कि आप केवल पूजा पाठ करते रहिए, केवल उपाय करते रहिए, उसके, उससे कोई फर्क आएगा नहीं। फर्क, असली फर्क आएगा जब आप अपने कर्मों के साथ उपायों को मिक्स करेंगे, फिर चमत्कार घटित होता है। अगर आप केतु की किसी परेशानी से जूझ रहे हैं, केतु की परेशानी में मुख्यतः होती है बैक एक होना, जोड़ों के दर्द का एकदम से बढ़ जाना, इंसान जो है भटकाव का शिकार हो जाए, ए, एक जगह पे रुक के काम ही ना कर पाए, उसकी ट्रांसफर्स होती जाए, डिस्प्लेसमेंट होती जाए, इंसान अपनी जन्मभूमि छोड़ के भी कहीं दूर जा रहा है लेकिन उसके जीवन में कुछ बन नहीं रहा है। केतु की दिक्कतें होती हैं कि इंसान को का थॉट प्रोसेस ही ब्लॉक हो जाता है, उसको सूझता ही नहीं है करें तो क्या करें, ना कुछ प्लानिंग कर पाता है, ना उसके बनाए प्लान जो है एक्टिवेट हो पाते हैं। और एंग्जाइटी डिप्रेशन भी केतु के खराब होने की वजह से बहुत ज्यादा आ जाता है।
अगर केतु की ये दिक्कतें हैं ना, तो नवरात्रों में आपने क्या करना है, लाल रंग की एक ट्रायंगुलर पताका यानी झंडा जिसके ऊपर गोल्डन गोटे से जो है उसके बाउंड्री बनाई गई हो, ये बनवाइए। इसका साइज कोई भी हो सकता है। और नवरात्रों में से किसी एक दिन मां भगवती के मंदिर में जाइए और मंदिर अथॉरिटी से आज्ञा लेके मंदिर की छत पे उस झंडे को फहरा के आइए। यकीन मानिए केतु की जितनी भी दिक्कतें हैं ना, इसके बाद इमीडिएटली टलनी शुरू हो जाएंगी। अगर केतु की बात हो रही है ना, तो राहु की बात ना हो तो ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर राहु की समस्याएं जीवन में आ रही हैं तो फिर से आपको लौंग ही लेने हैं। पूरे के पूरे नवरात्रे आपने दो लौंग जो हैं, पहले शिव, शिव मंदिर में जाइए, शिवलिंग को कच्चे दूध से स्नान करवाइए और फिर दो लौंग आपने भगवान भोले शंकर के शिवलिंग के पास अर्पण करने हैं और अपनी सभी दिक्कतों को दूर करने की प्रार्थना करनी है। राहु कृत जितनी भी दिक्कतें होंगी ना, ये उपाय करने से जड़ से टल जाएंगी। नवरात्रों का जो समय होता है ना, ये शक्ति अर्जित करने का समय होता है। बहुत अच्छा रहेगा अगर आप इसमें केवल फलाहार करें। देखिए, फलाहार करने का फायदा क्या है कि उस समय पे मौसम चेंज हो रहा होता है, अन्न जो होता है ना नॉर्मली इंसान के शरीर में शिथिलता लेके आता है, स्लगिशनेस लेके आता है। उस समय पे फलाहार करना, अन्न से दूर रहना साइंटिफिकली भी अच्छा है। और अगर आप फलाहार करके ईश्वर का पूजन करते हैं, मेडिटेशन में जाते हैं, मां भगवती की प्रार्थना करते हैं, तो ये प्रार्थना आपको जल्दी उस डिवाइन फोर्स से कनेक्ट करवाती है। बस आपको जरूरत है थोड़ा सा मन में विश्वास रख के चलने की और ये उपाय करने की। साथ में कर्म करते रहिए और फिर देखिएगा कि ये जो चैत्र नवरात्रे हैं ये आपके जीवन में कितने पॉजिटिव परिवर्तन लेके आते हैं। तो दोस्तों, ये थी मेरी एक छोटी सी कोशिश कि किस तरह से नवरात्रों का पूरा यूज करके आप अपने जीवन में अच्छे परिवर्तन लेके आ पाए। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। अपना खूब ध्यान रखिएगा। नमस्कार।